क्लोई का कट पुटलि का खेल पैपा और उसका परिवार अंकल पिग आंटी पिग और कजिन क्लोई से मिलने जा रहे हैं मुझे लगता है अंकल पिग हमेशा की तरह लंच खाने के बाद सो जाएंगे डाडी पिग आपको अपने भाई के बारे में ऐसी बाते नहीं करनी चाहिए खासकर बच्चों के सामने पर सही तो है अंकल पिग बहुत ज्यादा खाना खाते हैं और जोर-जोर से खराटे मार कर सो जाते हैं ये ऐसे पेपा जोर्च मैंने जो कहा वो सब भूल जाओ चीक यादी परिवार अंकल पिग और ऐन्टी पिग के घर पहुँच गये हैं हेलो अंटी पिग हेलो अंकल पिग हेलो कीसे है अप बलकुल ठेक हो तुम कैसे हो अंकल पिग डाडी पिग के भाई हैं क्लोई पिग पेपा और जॉज की बेहन है हेलो क्लोई हेलो पेपा, हेलो जॉज मुझे तुमें कुछ दिखाना है हमारे लिए रुको ये है मेरा नया कटपिटली यानि पपेट थियाटर मेरे टैडी ने मेरे लिए बनाया है वाँ मैंने दो पपेट्स पहले ही बनाये है इसका नाम है क्लोई हेलो, मैं हूँ क्लोई पेग और ये है मेरे डाडी अंकल पेग हेलो पेपा, मैं हूँ अंकल पेग क्लोई, क्या मैं और जॉज भी पपेट्स बना सकते हैं हाँ Chloe पपेट के आँखे पेंट कर रही है मैं मू बनाओ हाँ बनाओ मेरा नाम पेपा है जॉर्ज तुम्हें कौन सा पपेट बनाना है टाइनसार क्या डाइनसार जॉर्ज हर चीज के लिए डाइनसार ही कहता रहता है ठीक है डराऊना डाइनसार पपेट बनाते है Chloe जॉर्ज के लिए डाइनसार बना रही है इसे नुकीले दाच चाहिए ऐसे डराऊना डाइनसार लॉर्ज तयार है आ रहे है खाने के बाद हम सब को पपेट्चो दिखाएंगे अँटी पिग्ने खाने में नूडल्स बनाये है यह नूडल्स तो बहत ही स्वादिष्ट है अब तक के सबसे बेस्ट नूडल्स तुम दोनों भाई भाई हो यह पता चल रहा है हर चीज में एक जैसे है क्या मतलब है तुमारा हम बिलकुल अलग है पेपा जोर्ज और मैं सबको एक पपेट्चो दिखाने वाले है बहुत अच्छे तैयारी हो जाए तो कोताना बाद में मिसने है पपेट्चो मज़ा आएगा क्या और अर्नूरल्स खाने के लिए वक्त है क्या मैं भी खा सकता हूँ पपेट्चो शुरू होने वाला है हेलो, मेरा नाम है क्लोई और मैं हूँ पेपा एक डाइनसौर तरावना डाइनसौर क्या बात है, बहुत अच्छे बच्चो बहुत अच्छे मैं हूँ अंकल पिग हेलो अंकल पिग हेलो पेपा यह तो बिल्कुल आप की तरह लग रहा है लग रहा है, उन्होंने मेरा पेट बहुत बड़ा बना दिया मुझे मेरा लंच पसंद आया अंकल पिग क्या अब आप सो जाएंगे और हमेशा की तरह खराटे मारेंगे क्या मतलब है तुम्हारा डाडी कहते हैं के आप हमेशा सोते हैं और जोर से खराटे मारते हैं ऐसे तुम्हारे डाडी सही कहते हैं मैं सच मुझ खराटे मारता हूँ दाडी पिग आप मों अंकल पिग के बारें इसा बात नहीं बोलनी चाहिए थी मुझे नहीं लगता ये दोनों कुछ भी सुन रहे होंगे डाडी पिग और अंकल पिग सो गए हैं पाता चल रहे हैं दोनों भाई-भाई हैं क्या हुआ हुआ है यह क्या पपेच्छ अभी तक शुरू नहीं हुआ पेपा और जॉर्ज अपना फेवरिट खाना खा रहे हैं नूडिल्लिंज कितना शौर मचा रहे हूँ खतब हुआ है अब हमें थोड़ी शांती मिलेगी यह क्या है यह दाद है यह कहां से आया पेपा तुम्हें जाकर आइने में देखना चाहिए यह तो मेरा दाथ है यह कैसे गिर गया फिक्र मत करो पेपा यह दूद का दाथ है वो तो गिरते ही है नया दाथ आ जाएगा नमामी यह जरूर आएगा पेपा इसका यह मतलब है कि आज तूद फेरी तुमसे मिलने आएगी तूद फेरी? हाँ टूथ फेरी अगर तुम अपना दांट तक ये के नीचे रखोगी तो टूथ फेरी आएगी टूथ फेरी तुम्हारा दांट लेकर जाएगी और उसकी जगह वो एक चमचमाता सिक्का रखेगी जब मैं बड़ी होंगी मैं टूथ फेरी बनूगी और जब तुम बड़े हो जाओगी तो तुम क्या बनोगे जोर्ज टाइनसौर एक टाइनसौर चल्डि करो जोर्ज सोने का वक्त है नहीं तो हम टूथ फेरी को नहीं देख पाएंगे सोने से पहले पेपा और जोर्ज अपने दांट ब्रश करते हैं पेपा तुम क्या कर रही हो मैं अपना दांट ब्रश कर रही हूँ ताकि टूथ फेरी के लिए वो अच्छा और साफ हो पेपा जल्ड से जल्ड सोना चाहती है पेपा अपना टूटा हुआ दान्त तक्ये के नीचे रखती है तूथ फेरी के लिए गुद नाइट पेपा और जॉर्ज गुद नाइट मामी गुद नाइट डाड़ी गुद नाइट प्यारे बच्चो जॉर्ज मैं तो सूँगी नहीं चलो हम दोनों पूरी राद जाकते हैं और टूथ फेरी से मिलते हैं ये टूथ फेरी कब आएगी तूथ फेरी को आने में कफी देरी हो रही है कहां है वो टूथ फेरी वो आवाज कैसी थी क्या वो टूथ फेरी थे जोर्ज, क्या तुमने कुछ सुना? ओ जोर्ज ओ यह आवास तो जोर्ज के खराटों की है वो इतना थका हुआ था कि सो गया जोर्ज रात को बहुत देर तक जग नहीं सकता पर मैं जग सकती हूँ मैं जाकते रहूंगी और टूट फैरी को देखूंगी मैं नहीं सोने वाली हूँ आखिरकार टूट फैरी आही गई लेकिन पेपा सोई हुई है हला पेपा, क्या तुमारे दाथ के बिदले में तुमें ये सिका चाहिए? वा, कितना अच्छा और साफ दाथ है तेंक यू पेपा, गूद नैट पेपा, जोज, अच्छाओ, सुबा हो गई क्या, मैं सोई नहीं थी क्या टूट फैरी आई थी? नहीं आई चलो तक ये के नीचे देखते हैं देखो पेपा, टूट फैरी आई थी और उसने तुमारे लिए गोल्ड कोईन रखा हुदे तुम सो गई थी है ना? हाँ, शायद मैं थोड़ी देर के लिए सो गई थी लेकिन अगली बार में जगी रहोंगी और टूट फैरी से जरूर मिलोंगी हिककप्स क्या हम खेलने के लिए बाहर जाएं तुम अपना नाश्टा खतम करके बाहर खेलने जा सकते हो जूर्ज अपना जूस इतनी जल्दी मत पियो जूर्ज ने अपना जूस जल्दी से पी लिया और अब उसको हिच्किया लग गई है क्या अब हम जा सकते हैं मामी? नहीं जूर्ज को हिच्किया आ रहे है हुआ हो गई है ना जोग थीख है तुम बाहर खेलने जा सकती हो लेकिन जोच का ध्यान रखना पैपा और जोच को गार्डन में खेलना पसंद है जोच मैं बॉल फैकने वाली हूं फिर तुम उसे पकरना ठीक है जोर्ज लेना बन करो जोर्ज अब तुम बॉल मेरी तरफ है को मैं उसे पकड़ूंगी जोर्ज ओडियर जोर्ज की हिच्कियों से खेल बिगड रहा है जोर्ज मैं जानती हूं हिच्किया कैसे ठीक करनी है तुम वैसा करो जैसा मैं कहूं अपने सिर को खुजाओ और पेट को रगड़ो बढ़िया अब तुम्हारी हिच्कियां बंदो गई पैपा ने हिच्कियों का जो इलाज किया उसने काम नहीं किया जोर्ज ये तुमने बिल्कुल गलत किया मुझे हिच्किया ठीक करने का अच्छा तरीका आता है पहले एक तांग पर तीन बार उपर नीचे कुदो अब अपना हाथ हिलाओ उपर और नीचे और अपनी जीब बाहर निकालो और अब अपनी आखे बंद करो और तेजी से घूमो सिर्फ तीन बार पेबा के नए इलाज ने भी काम नहीं किया जोर्ज को अभी भी हिच्किया आ रही है है जानती हूं हिच्कियों का इलाज पिमार पिगे को एक शौक दिया जाना चाहिए जोज मैं तुम्हें डराने वाली हूँ लेकिन तुम्हें याद रखना यह सिर्फ खेल है और इससे तुम्हारी हिच्च्यों बंद हो जाएंगी याद रखना यह सिर्फ डराने का खेल है पेपा, तुम्हें जॉर्ज की साथ ऐसे नहीं खेलना चाहिए, ये बहुत छोटा है माप करना ममी, मैं जॉर्ज की हिच्किया रोकने के कोशिश कर रही थी जॉर्ज की हिच्किया बंध हो गई डैडी पेग जूस के दो गिलास लेकर आते है जॉर्ज, इस तरह पेऊगे तो फिर से हिच्किया लग जाएंगे मैं उतनी छोटी नहीं हो जितना जॉर्ज, मैं अपना जूस बहुत जल्दी पी सकती हूँ कॉली पैरिट पैपा उसका परिवार ग्रैनी पेग और ग्रैन्पा पेग से मिलने आये हैं हलो मेरे छोटे बच्चों अंदर आ जाओ हमारे पास एक सप्राइज है वो क्या है हमारे पास है एक नया पैट क्या बता सकते हो वो क्या है डाइनोसौर नहीं है वो आओ और देखो ग्रैनी पिग और ग्रैन्पा पिग के पास है एक पैट पैरिट पैपा जोज यह हमारा पैट पैरिट इसका नाम है प्रिटी पॉली प्रिटी पॉली प्रिटी पॉली प्रिटी पॉली प्रिटी पॉली मैं एक होश्यार पैरिट हूँ मैं एक होश्यार पैरिट हूँ हुआ हुआ है हहा है ममी ग्राणी जो भी कहती है पॉली उसकी नकल क्यों करता है पैरिट ऐसा ही करते हैं चलो दिखाती हूं हेलो पॉली हेलो पॉली कितना प्यारा सा पैरिट है इतना प्यारा सा पैरिट है आजाओ सब लोग चाय पीते हैं पैपा जोर्ज आजाओ यहां चॉकलेट केक है अरे ग्रानी पैपा और जोर्ज को चॉकलेट खाना पसंद है लेकिन आज वो वापस जाकर पॉली पैरिट के साथ खेलने की जल्बी में है खतम हो गया तुम बच्चे कितना शोर करते हो ग्रानी क्या हम दोनों जाकर पॉली पैरिट को देख सकते हैं क्या तुमने अपना चॉकलेट केक पूरा खत्म कर लिया फिर तुम जा सकते हो हुरेइ जोर्ज वाली को कुछ कहो ना जोर्ज थोड़ा जिजक रहा है हेलो आलो पैपा और जोर्ज को पॉली पैरिट के साथ खेलने में सच में मजा रहा है मैं हूँ पैपा पिग मैं हूँ पैपा पिग जोर्ज कुछ बोलो पैपा पॉली पैरिट को कहने के लिए कुछ और सोच रही है मैं एक बातूनी पैरिट हूँ मैं एक बातूनी पैरिट हूँ पैपा जोर्ज क्या तुम पॉली के साथ खेल रहे हो जी ग्रानी पॉली सच में एक प्यारा पैरिट है हाँ ग्रानी मैं एक होश्यार पैरिट हूँ मैं एक बातूनी पैरिट हूँ मैं एक बातूनी पैरिट हूँ ओ क्या कहूँ झाल व्रेत व्रेत बेस्ट फ्रेंड पैपा अपनी सबसे अच्छी सहेली सूजी शीप का इंतजार कर रही है सूजी शीप पैपा के साथ खेलने के लिए आई है पैपा को सूजी पसंद है सूजी को पैपा पसंद है वो पक्की सहेली आ है पैपा क्यों ने तुम और सूजी बेड्रूमें जाकर खेलो ठीक है ममी जोर्ज भी खेलना चाहता है पैपा और सूजी को पैपा के वेड्रूम में खेलना अच्छा रखता है और जोर्ज को भी नहीं जोर्ज ये खेल सिर्फ बड़ी लड़कियों के लिए है जाओ और अपने खिलोनों से खेलो पैपा और सूजी एक दूसरे के साथ खेलना चाहते हैं मैं बहुत चोटी सी परियों के राजकुमारी हूँ मैं अपनी जादू की छड़ी घुमाने वाली हूँ और तुमें एक मिंदग बना दूंगी जोर्ज को अपने आप खेलना अच्छा नहीं लगता जोर्ज भी खेलना चाहता है नहीं जोर्ज, मैं सुझी के साथ खेल रही हूँ तुम कहीं और जाकर खेलो जोर्ज पैपा के साथ खेलना चाहता है वो अकेला मह observers कर रहा है जोर्ज मुझे मदद चाहिए मैं चॉक्लिट चिप कुकीज बना रही हूँ जड़ा बोल में से चक कर बताओ जॉर्श को कुकीज बनाने में ममी की मदद करना अच्छा लगता है लेकिन उसे पैपा के साथ खेलना ज्यादा अच्छा लगता है मैं एक नर्स बनना चाहती हूं मैं डॉक्टर बनना चाहती हूं लेकिन हमारा मरीज कौन बनेगा जॉर्श पैपा और सुजी को डॉक्टर डॉक्टर खेलना अच्छा लगता है और जॉर्श को भी पैपा जॉर्श की धड़कन सुनती है जॉर्श अब एक लंबी सांस अंदर लो और फिर खासो मुझे लगता है तुम्हारा दिल थोड़ा धीला है मैं उस पर एक प्लास्टर लगाती हूँ मुझे खुलो प्लीज सुजी जॉर्श का टेंपरेचर चेक करती है तुम्हें बहुत जादा बुखार है मेरे ख्याल से तुम्हें तीन साल तक आराम करना होगा डैडी बिग जॉर्श को देखने आये है ओ नहीं क्या हुआ है जॉर्श को चिंता मत कीजिए यह सिर्फ खेल है जॉर्श हमारा मरीज बना है ओ समझा क्या हम मरीज से मिल सकते हैं सिर्फ थोड़ी देर के लिए वरना वो ठक सकता है कुकीज हाँ यह जॉर्श के लिए है यह उसकी दवाई है ताके ठीक हो जाए ही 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 माफ करना डॉक्टर मेरी मदद कर सकती हो मेरा पेट दुख रहा है इसमें गुदगुदी होती है मैं इसके गुर्गुर सुन सकती हूँ मुझे लगता आपको भूक लगी है मुझे लगता है अच्छा होने के लिए मुझे बहुत सी को किस खानी चाहिए और मुझे भी और मुझे भी और मुझे भी दादा और दादी पिग पेपा और जॉर्ज के लिए ट्रेजर हंट बना रही है दादी पिग ट्रेजर का मैप बना रही है दादा पिग बगीचे में ट्रेजर को छुपाने के लिए जगा खोद रहे है दादा पिग आपका काम हो गया पेपार जोज आती होंगे परशान होने की जरूरत नहीं दादी पिग पेपार उसका परिवार आ गया है जल्दी करो दादा पिग वो आगए बस हो ही गया दादा पिग ने बिल्कुल वक्त पर काम खत्म कर दिया दादी पिग हम आगए चाची ची हलो मेरे प्यारे बच्चो दादा पिग चाचाची कैसे हो मेरे प्यारे बच्चो पैपा जोर्ज तुम्हारे लिए ट्रेशर हंट बनाया है बगीचे में ही कहीं छुपा हुआ है खजाना वाँ खजाना कहा है वो वो तो तुम्हें ढूनना होगा यह रहा खजाने तक जाने का नक्षा और जोर्ज मेरा पाइरिट हैट पहन सकता है ओ हलो कैप्टन जोर्ज ही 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 यह मैप थोड़ा मुश्किल है तैरी आप मदद कीजिए क्यों नहीं पैपा मुझे मैप पढ़ना आता है यह थोड़ा मुश्किल है डाटी पेग आपने नक्षा उल्टा पकड़ा है अच्छा मुझे भी ऐसे लगा था यह आसान है लाल क्रॉस दिखाता है एक हजानक कहा है लेकिन काड़न में वो दोस्देब के पेड़ कहा है मुझे नहीं पता तुम्हें मदद चाहिए हाँ प्लीज पहला क्लू बोटल में है लेकिन बोटल कहां है मज़े देख गई पेपा ने पहला क्लू ढूल लिया है बोटल में मेसेज है देखिए ये रही बोटल शाबाश पेपा देखते हैं मेसेज में क्या लिखा है ओ ये तो एक पाइरेट का मेसेज है मामी, क्या आप मेसेज पढ़ सकती है इस समुदरी डाको की राइटिंग बहुत ही खराब है नहीं नहीं, पारेट की लिखावट बहुत अच्छी है नहीं, मैं तो कुछ भी नहीं पढ़ पा रही हूँ पारेट ने लिखा है, निशानों का पीछा करो निशान का पीछा करो जोज को दूसरा क्लू मिला है, कुछ एरोस के निशान जो लकणियों से बने देखो, वो उस तरब जा रहे है पेपा और जोज एरोस का पीछा कर रहे है देखो जोज, एक चाबी पेपा को अगला क्लू मिला है, एक चाबी बहुत अच्छ है पेपा, अब सिर्फ तुम्हें खजाने का बॉक्स ठूनना है, जो इससे खुलेगा लेकिन यहां और कोई क्लू नहीं है तुम्हें नक्षे को ठीक से देखना चाहिए देखो पेपा, नक्षे में दो सेप के पेड़ भी है यहां एक सेप का पेड़ है, और यह रहा दूसरा सेप का पेड़ इसका मतलब खजाना यहां है तो चलो देखते हैं ओ नहीं, यहां पर तो कुछ भी नहीं है जरा रुको, यहां पर कुछ है वाव, खजाना मेरे पास इसकी चावी है वाव, यकिन नहीं होता सोने के सिक्के, यह तो बहुत कीमती होंगे उससे भी ज्यादा, यह सोने के सिक्के नहीं है यह तो चॉकलेट के सिक्के हैं और यहां सब के लिए चॉकलेट के सिक्के हैं प्रेटाव जोज को चॉकलेट के सिख्के पसंद है सभी को चॉकलेट के सिख्के पसंद है दादी दादा ये सबसे अच्छे ख़जाने की खोच थी पिकनिक ये एक बड़ा प्यारा सा सुहाना दिन है पैपा रोस का परिवार पिकनिक के लिए जा रहे है डादे पिकनिक की टोकरी ला रहे है पिकनिक ब्लैंकेट, ब्रैड, चीज, टमाटर और लेमोनेट हम कुछ भूल तो नहीं रहे हैं ना ममी का स्ट्रॉबेरी केक मैं सिर्फ मजाग कर रहा था ममी का घर का बनाया स्ट्रॉबेरी केक क्या है सब तयार? तयार तो फिर चलो ये हमारी पिकनिक के लिए बहुत सही जगह है पहर अच्छा लगता है हमें थोड़ा दोड़ना चाहिए और थोड़ी कस्रत करनी चाहिए मैं तो खाना चाहती हूँ और सोना चाहती हूँ और दोड़ना तो बिल्कुल नहीं चाहती मुझे लगता डारी को थोड़ा दोड़ना चाहिए उनका पेट बहुत बड़ा है पर मेरा पेट बड़ा नहीं है, लेकिन मैं बाद में थोड़ी कस्रत करूँगा, चाहे कोई और करे ना करे, चलू खाते हैं, अच्छा आइडिया है मुझे बहुत भूक लगी है, स्वादिश्ट है, मुझे बहुत नीद आ रही है, मुझे लगा था तुम थोड़ा दोड़ पेग, बाद में, देखो, वहाँ दाला में बत्तक है, मामी, क्या हम बत्तकों को खिला सकते हैं, हाँ, तुम उन्हें ब्रेट खिला सकती हो, पैपा और जॉर्श को बत्तकों को खिलाना अच्छा लग रहा है, मामी, मुझे लगता है, उन्हें थोड़ा और चाहिए, पैपा वो आखरी ब्रेड थी, और उन्होंने काफी खा लिया है, मुझे माफ कीजिये, हमारे पास और ब्रेड नहीं है, बत्तकों को और खाना चाहिए, लगता है, डाड़ी पिग ने कुछ ज्यादा ही कसरत कर ली है, अब तुम यहां क्यों आई, पैपा ने तुम्हें बताया ना, यहां और ब्रेड नहीं है, ममी, हमारे पास स्ट्रॉबेरी केक है, ठीक है, अगर केक बच गया, तो तुम उन्हें खिला सकती हो, ममी पिग का खाका बनाया, स्ट्रॉबेरी केक सबको पसंद आया, यह, मक्खी, मुझे मक्खियों से चिड है, शू, चिड़ने की क्या बात है, ममी पिग, यह सिर्फ एक मक्खी ही तो है, चलो जाओ मक्खी, बिल्कुल हिलना मत, ममी पिग, यह उड़ जाएगी, देखा तुमने, तुम्हें कहा ता बस हिलना मत, अरे, चली जाओ, बचाओ, वोई इसे भगाओ, भगाओ इसे, उम्मीदे मक् नहीं, डाडी मक्खी से बहुत स्यादा तेज भाग रहे हैं, इसके पहले कि मक्खी वापस आ जाए, हमें केक खा लेना चाहिए, ओ नहीं, हम बत्कों के लिए बचाना तो भोले गए, मेरे ख्याल से वो चली गई है, आपनी कहा तो था कि आप दोड़ेंगे और कसरत लेकिन यकीन नहीं होता कि ऐसा किया, अच्छा हुआ, मैंने अपना स्ट्रॉबरी केक किसी तरह से बचा लिया, रुकिये डारी, हमने बचा हुआ के बत्कों को खिलाने का वादा किया है, तुमारी किसमत बहुत अच्छी है, चलो डारी को शुक्रिया कहो, तुम्हारा भगत है, हो हो. घर जाने का समय हो गया, बत्कों को गुटबाई कहो, बाय-बाय बत्क, तुम्हारा से फिर मिलेंगे, हीचा हाँ, हीचा हाँ. ममी पिक का बिर्थडे आज ममी पिक का बिर्थडे है डाडी पिक ने ममी पिक के लिए ब्रेक्फरस्ट बनाया है हैपी बिर्थडे ममी पिक पेपा और जॉर्ज ने ममी पिक के लिए बिर्थडे कार्ट बनाया है हैपी बिर्थडे ममी यह कितना प्यारा बर्दे सप्राइज है और भी बहुत सारे सप्राइजेस मिलेंगे अपने बर्दे के ब्रिक्फस्ट का मज़ा ले लो आराम सिखाओ यम्मी शदी करो हमें बाकी सारी तैयारी करनी है ठैड़ी पिग ने ममी पिग के लिए बर्दे केक बनाया है अब हमें सिर्फ कैंदल लगाने है एक दो मैं आ रही हूं ममी पिग अपनो बर्दे ब्रिक्फस्ट खतम कर लिया ममी आ रही है ओ नहीं हम अब ही तयार नहीं है कुछ भी तो नहीं लेकिन तुम अंदर नहीं आसकती अच्छा ममे तुम आराम से हॉल में जाकर बैठ क्यू नहीं जाती है यह अच्छा है वैसे भी तुम्हारा बर्डे है ठीक है पेपा मुझे पता है सोफा कहां रखा है यह लोह का अच्छा सा मैगेजीन तांक यू पेपा और प्यारा सा म्यूजिक सुनो तांक यू पेपा हमाने थो टीकेंडल्स जाहिए मैं तुम्हारे कान में बताता हूँ वाव, बहुत बड़ी है मुझे लगता है, तीन कैंडल्स काफी हो जाएंगी ममी पिक का बर्थजे केक तयार है हुरेख हुरेख हमें और कुछ ने बस अब हॉल की सजावट करनी है हेलो ममी आगे तुम लोग, मैं थोड़ी बोर हो रही थी ममी, क्या आप गार्डन में एक वाक लेना चाहेंगी क्या मेरे पास और कोई रास्ता है नहीं बाइ बाइ मामी, अच्छा सा वाक लेना हम आपको जल्ड़ी बुला लेंगी, ठीक है मैं थो भूली गई थी कि बर्दे पर कितना काम करना पड़ता है डादी पिग, पेपा और जोज हॉल को सजा रही है मजा रहा है दादा और दादी पिग, ममी पिग का बर्थडे मनाने आए है हैपी बर्थडे ममी पिग क्या तुम अंदर नहीं आ रही मैं अभी अंदर नहीं आ सकती डादी पिग, पेपा और जोज मेरे बर्दे के लिए कुछ सीक्रेट कर रहे है अच्छी बात है बाद में मिलते हैं बाई ममी, क्या अब अब अंदर आना चाहोगी हाँ, बिल्कुल आओंगी आखे बंड करो अपनी आखे बंडी रखो ममी एह, दो, तीन, अपनी आखे खोलो हापी बर्थे ममी में कितना प्यारा सप्राइज है ये चलो अब कैंडल्स बुजाओ और विश मांगो ममी, ममी, अपना गिफ्ट खोलो कैस करो इसमें क्या है मुझे नहीं पता तो खोलो और देखो ये तो बहुत ही खूपसूर अड्रेस है वाँ आप खूपसूरत हो ममी अब इसे पहन कर किसी अच्छी जगा पर जाना चाहिए ये क्या है? दो टिकेट्स आज रात के फिल्म के चलो चले तांक यू ममी पिग को फिल्म देखना पसंद है मैं और दादी पिग बच्चों को घर पर समहल लेंगे हुझे कितना अच्छा बदे है लगता है मैं दुनिया की सबसे लखी ममी हूँ और खुपसूरत भी पैनकेक्स चाय का वक्त है और ममी पिग सबको सप्राइज देने वाली है आज है पैनकेक्स का दिन पैनकेक्स यमी अरे वा मुझे पैनकेक्स बहुत पसंद है सबको पैनकेक्स बहुत पसंद है मैं पैनकेक्स पलटने में बहुत ही माहिर हूँ यह मुझ पर छोड़ दो मैं चिड़ी चिड़ा नहीं हुआ था, वो तो उस तवे की प्रॉबलम थी मामी, क्या हम भी पैनकेक बनाने में अपके मदद कर सकते हैं तुम आटा बनाने मेरी मदद कर सकते हो पहले में बावल में सूखा आटा डालूंगी अब मैं अंडा डालूंगी अब दूद, फिर सब को हिलाओंगी मामी, क्या मैं कर सकती हूँ? हाँ, जरूर पेपा पेपा को ये करने में बहुत मसा आ रहा है जॉज भी उसका साथ दे रहा है नई जॉज, ऐसे मत करो अच्छा, अब बहुत हुआ हिलाना मैं पैनकेक्स बनाती हूँ, तुम दोनों टेबल पर बैठो ममी पिग अब पैनकेक को पल्टेंगी वाँ उसे थोड़ा और उचाओ सकती हो मामे पिग जब अपना पैनकेक उचालोगी ना, तब हमें सिखाना डाडी पिग ममी पिग ने जोज के पैनकेक के उपर थोड़ा सिरप डाला यमी ये पैनकेक पैपा के लिए है वाँ तुम इसे और उपर उचाल सकती हो ममे पिग जब अपना पैनकेक उचालोगी तब मुझे दिखाने का चांस तुमें मिलेगा डाडी पिग सिरप प्लीज यम्म्म यम्मी ये पैनकेक ममी पिग के लिए है हुरे अब भी उन्हे ज्यादा उचा नहीं उचाल रही ममे पिग अगला पैनकेक आप का ही है डाडी पिग तो अब आप ही करके बताईए अब बहुत यामी है अब सब की नजर मुझ पर हो एक अच्छा पैनकेक बनाने का राज उसे हवा में उपर उच्छालना होता है एक दो और तीन पुद्दु डाडी मैंने कुछ ज्यादा ही उपर उच्छाल दिया अब क्या करे ये तो आखरी पैनकेक था इसे नहीं चलाना बहुत यह असान है ओफो डाडी पिग अपने पैनकेक तक नहीं पहुँच पा रहे अब फिक्र मत करो डाडी पिग शायद उसे मैं निकाल सकती हूँ चलो उपर चले बच्चो ममी पिग क्या प्लान बना रही है तीन के गिंती होने पर हम सबको ऊपर नीचे कूदना है एक, दो, तीन, कूदो यह सब कर क्या रहे है काम हो गया अब डाडी पिग को उनका पैंकेक मिल गया डाडी के सिर पर पैंकेक है आपके पैंकेक पर सिरप डाडी पिग? ठीक है टालू एक, दो, और, तीन हम् यंवी पैंकेक पैपा और जॉज दादी और दादा पिग के घर लंच पर आए हैं दादी पिग दादी एग हलो मेरे प्यारी बच्चों खाने के लिए बगीचे से कुछ सबजिया लाना चाहोगे जी दादी दादा पिग जी दादा पिग हलो पैपा जॉज यह दादा पिग का सबजियों का बगीचा यह सारी सबजिया उन्होंने खोद उगाई है यह क्या है दाइनोसौर एक डाइनोसौर चलो बच्चों खाने के लिए कुछ सबजियां चुनते हैं पैपा तुम्हें टमाटर पसंद है जी दादा पिग जॉज क्या तुम्हें टमाटर पसंद है ना जॉज को टमाटर पसंद नहीं है ओह तुम्हें सलाद के पत्ते पसंद है जी दादा पिग ना जॉज को सलाद के पत्ते भी पसंद नहीं ओफो, मेरे पास कुछ तो ऐसा होगा जो जो जोर्ज को पसंद हो क्या तुम्हें खीरा पसंद है? यक जोर्ज को खीरा पसंद नहीं और सलाट के पत्ते भी पसंद नहीं और टमाटर भी नहीं तो जोर्ज तुम्हें कौन सी सब्जी पसंद है? चोकलेट केक पुट्टू जोज, चॉकलिट केक कोई सबजी थोड़ी है सबजियों का जब अच्छा सलाद बन जाए तब शायद जोज को वो पसंद आएंगी वाँ, बड़िया टमाटर, सलाद पत्ते और खीरा पहले इन्हें अच्छे से धोना होगा पेपा और जोज, दादी पिग की सबजिया धोने में मदब कर रही है पस अब दोना बहुत हुआ दादी पिग ने टमाटर, सलाद पत्ते और खीरे का सलाद बनाया दादा पिग, सब को लंच पे बुलाईए लंच दादी पिग ने खाने में पीज़ा बनाया है दादा की टमाटर, सलाद पत्ते और खीरा के साथ खाना शुरू करो जोज ने अपना पिज़ा खाया पर जोज को टमाटर, सलाद पत्ते और खीरा पसन नहीं ओ जोज, क्या तुम्हें सलाद पसन नहीं नई जॉर्ज, इस ताजे टमाटर का एक टुकड़ा खाकर तो देखो याक जॉर्ज, ये खीरा है डादा पिग ने इसे अपने बगीचे में उगाया है याक सलात पत्ते का एक टुकड़ा खालो बहुत ही स्वादिष्ट है ओहो, रो नहीं, जॉर्ज देखो, मैं क्या बनाता हूँ अब ये बन गया है डाइनसौर डाइनसौर जॉर्ज जॉर्ज को डाइनसौर बहुत पसंद है जॉर्ज, टमाटर, सलात पत्ते और खीरा खा रहा है शाबाश, जॉर्ज थोड़ा और लोगे, जॉर्ज बढ़ गया जॉर्ज, क्या तुम और टमाटर, सलात पत्ते और खीरा नहीं खा सकते जॉर्ज का पेट भर गया है जॉर्ज, क्या तुम्हारा पेट इतना भर गया है कि तुम कुछ भी नहीं खा सकते जॉर्ज और कुछ भी नहीं खा सकता ओ, तो तुम ये चॉकलेट केक बिल्कुर नहीं खाना जाते चॉकलेट केक वावाव, लगता है जॉर्ज को दोबारा भूक लग गई तब म्यूजियम पेपारुस का परिवार म्यूजियम जा रहे है टाड़ी, म्यूजियम क्या होता है ऐसी जगा जिसमें बहुत पुरानी और दिल्चस्प चीजे होती है आपसे भी पुरानी? हाँ, मुझसे बहुत बहुत पुरानी बहुत ही पुरानी एक कमरे में राजा और रानी की बहुत सारी चीजे भरी पड़ी है हाँ, मुझे राजा रानी का कमरा देखना है वहाँ और एक कमरा है जिसमें असली डाइनसौर है वो, दाइनसौर हलो, मुझे पिग हलो, मिस राबिट कितने तिकेट शाहिए आपको दो बड़े और दो बच्चे दाइनसौर और एक डाइनसौर पैपा को वो कमरा देखना है जिसमें कई साल पहले हुए राजा और रान्यों की चीजे है वाँ पर जॉज को असली डैनसौर देखना है रोना मत जॉज, इसके बाद हम जाइनसौर देखने जाएंगे पैपा, ये सारी चीजे कई साल पहले रानी इस्तमाल करती थी ये है रानी की खास कुरसी, उसे सिंघासन कहते है बहुत सुन्दर है ये है रानी की ड्रेस कितनी प्यारी है देखो पैपा, ये है रानी का सोने का मुकुट वाव, बहुत सुन्दर है ममी, रानी का टीवी कहा है पैपा, उस समय टीवी नहीं होते थी टीवी नहीं थी? पर क्या उनके पास कम्प्यूटर थे? नहीं, उस समय कंप्यूटर भी नहीं थे वो तिन भर क्या करते थे मामी, अगर मैं रानी होती तो जितना चाहूं उतना केक खाती पेपा खुद को रानी समझ रही है यामी क्या आपको कुछ और चाहिए रानी पेपा? हाँ और केक प्लीज अभी ला कर देती हूं चलो अभी सब लोग आ रही हूं डैरी डैरी, मैं हूं रानी पेपा मुझसे बात करते हैं वक्त आपको जुकना होगा मुझे प्लीज माफ कर दीजी रानी साहिबो और वैसे आप क्या करते हैं? मैं आपका डैडी हूं ये तो बड़ा मज़ेदार काम होगा हाँ, बड़ा ही मज़ेदार काम है ये और ये कौन सा कमरा है? ये डाइनसौर का कमरा है डाइनसौर का कमरा? जोर्च, ये डाइनसौर का कमरा है डाइनसौर डाइनसौर का है? वो कही कमरे में ही है मुझे नहीं दिख रहा लगता है बहुत ही छोटा डाइनसौर है असल में पेपा वो बहुत ही बड़ा है ये असली डाइनसौर की हट्डियां है डाइनसौर जोर्ज खुद को डाइनसौर समझ रहा है डाइनसौर आगया बचाओ बचाओ डाइनसौर का कमरा जोर्ज को सबसे ज्यादा पसंद है राजा और रानी का कमरा मुझे सबसे ज्यादा पसंद है और लगता है डाडी पिक पहले ही अपनी पसंद के कमरे में चले गए वो कौन सा कमरा है मामी जिस कमरे में केक्स है डाडी पिक को पसंद है मीजियम का क्याफे चलो आकर खा लो ओ हाँ ये सबसे अच्छा कमरा है गर्मी का दिन सूरच चमक रहा है बहुत ज्यादा धूप है कितना प्यारा सुहाना दिन है पेपा और जॉज ने अपने जूते पहने हुए है मिठी के गड़ों में कूदने के लिए मुझे मिठी के गड़े बहुत पसंद है ओफो धूप इतनी तेज है कि सारे गड़े सूख गए है मामी तैरी गड़े सारे सूख गए है और हम उनमें कूद नहीं सकते कोई बात नहीं पेपा इतनी धूप है तो तुम अपने स्विमिंग पूल में खेल सकती हो हाँ स्विमिंग पूल लेकिन पहले तुमें अपने स्विमिंग कॉश्चुम पहनने होगी जी मामी पिग पेपा और जोज ने अपने स्विमिंग कॉश्चुम पहन लिये है मामी पिग ने भी स्विमिंग कॉश्चुम पहन लिया है और डाडी पिकनली सुमिंग कौशिम पहन लिया है बहुत धूप है तुम्हें संक्रीम की जरूरत पड़ेगी याक बहुत चिपचिपा और गंदा है याक हो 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 इसकी क्या जरूरत है है आज हम सब को जरूरत है ओओ ही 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 हो हो चलो चार्ज इस पैडलिंग पूल में हम थोड़ी हवा भर देते हैं डाडी पिक पैडलिंग पूल में हवा भर रहे हैं कितना आसान है पैपानी पाइप पकड़ी और मम्मी ने पानी शुरू कर दिया पानी कहां है पैपा और जोज को अपना पैडलिंग फूल बहुत पसंद है आइस क्रीम आइस क्रीम आइस क्रीम आइस क्रीम लाई है आइस क्रीम गर्मी के दिनों में मिस राबिट आइस क्रीम बेचती है मामी डैरी क्या जोज और में आइस क्रीम कह सकते हैं अच्छा ठीक है वैसे भी आज बहुत ज्यादा गर्मी है क्या मुझे मिलेगे सबको आइस क्रीम पसंद है हलो मुज़ी पैपा और जॉज घलो मिस राबिट आपको कौन से आइस क्रीम चाहिए क्या मुझे कोन मिल सकता है प्लीज हाँ जरूर मिल सकता है पैपा थेंक यू मेरे लिए और डाडी पिक के लिए भी वही देना प्लीज और छोटी मिस्टर जॉर्ज को क्या चाहिए डाइनिसार डाइनसार? बद जॉर्ज, वो हर चीज के लिए डाइनसार कहता है पर अच्छी बात ये है कि मेरे पास डाइनसार की आकार में एक कैंडी है ये लो टाइनिसार जॉर्ज, पिघलने से पहले अपनी आइस कैंडी खतम करो टाइनिसार जॉर्ज को डाइनसार की आइस कैंडी इतनी पसंद है कि वो उसे खतम नहीं करना चाहता थैंक यू मिस्स राविट सब मज़े करो जॉर्ज, मुझे लगता है तुम्हें अपनी आइस कैंडी खतम करनी चाहिए पिघलने और जमीन पर गिरने से पहले ओहो, जॉर्ज की डाइनसार आइस कैंडी पिघलकर जमीन पर गिर गई कई बात नहीं जॉर्ज, तुम डाडी के आइस क्रीम में से खा सकते हो वो बुरा नहीं मानेंगे इतनी ज्यादा गर्मी है कि डाडी पिक सो गए डाडी पिक को गर्मी लग रही है चलो उन्हें ठंदा करने के लिए पर पानी डाते अच्छा आइडिया है पैपा क्या हुआ आप गर्मी से पूरे लाल हो गए थे इसलिए हमने आप पर पानी डाला अच्छा थेंक यू पैपा देखो पानी के गड़े चलो जो जूते पहनो पैपा और जॉज ने अपने जूते पहने हैं पैपा और जॉज को ऐसा गर्मी वाला दून पसंद है पर सबसे ज़्यादा उन्हें गड़ों में ऊपर नीचे कूदना पसंद है पैपा और जॉज शॉपिंग के लिए जा रहे हैं पैपा और जॉज को शॉपिंग पसंद है जॉज को ट्रॉली में बैठना बहुत पसंद है और पैपा को भी टैड़ी क्या मैं भी इस ट्रॉली में बैठ सकती हूँ तुम इस ट्रॉली के लिए बहुत ही बड़ी हो पर तुम शॉपिंग में मदद कर सकती हो अरी वाह देखो हमारी लिस्ट में चार चीज़े हैं टमाटर, नूडल्स, प्यास और फल मैं सब डूण लोंगी इस तरफ पैपा और जॉच को शॉपिंग बहुत पसंद है पैपा पहले हमें टमाटर लेने हैं मुझे दिख गए, मुझे दिख गए यह देखो टमाटर ममी शाबाश पैपा एक, दो, तीन, चार अब उन्हें ट्रॉली में डालो मुझे टमाटर मिल गए शाबाश पैपा टमाटर लिस्ट की एक चीज मिल गई है अब लिस्ट में दूसरी चीज क्या है नूडल्स सही कहा जोज लेकिन उसे नूडल्स कहते हैं डूडल्स नूडल्स पैपा जोज का पसंदीदा खाना है अब यह नूडल्स कहां पर मिलेंगे मुझे दिख गए इस तरह नूडल्स देखो ममी यह रहे नूडल्स शाबबाश पैपा अब चलो जल्दी से ने ट्रॉली में डालो जीक है ममी टूडल्स जोज इसे कहते हैं नूडल्स तूडल्स अब लिस्ट में आगे क्या है पैपा चिप्स चिप्स तो लिस्ट में नहीं है हमारे घर में बहुत सारे चिप्स हैं पैपा जरा याद करो मुझे नहीं याद आ रहा डाड़ी क्या तुम्हें याद है जोज डाइनिशार जोज यहां पर डाइनिशार नहीं मिलता बुद्दू नहीं जोज लिस्ट पर अगली चीज है प्याज एक दो तीन चार प्याज शाबाश अपने लिस्ट की लगभग सारी चीज़े मिल गई लिस्ट की बस एक ही चीज बची है पॉधा क्या ये लिस्ट में है नहीं नहीं जोज लिस्ट पर आखरी चीज फल है कोई बात नहीं जोज तुम फल चुन सकते हो फल कहां है वह अपर वह सेब है केले है संत्रे हैं और एक बहुत बड़ा तर्बूज भी कौन से फल ने जोज सेब संत्रे केले तर्बूज इस काउंटर पर सारी चीजों के पैसे चुकते करते हैं टमाटर नूडल प्यास तर्बूज चॉकलेट केक चॉकलेट केक चॉकलेट केक चॉकलेट केक क्या ये लिस्ट में है पैपा क्या तुमने चॉकलेट केक टॉली में रखा नहीं मामी जॉज क्या तुमने चॉकलेट केक टॉली में रखा नहीं मैने भी तो नहीं रखा फिर किसने रखा मुझे लगा पुटिंग के लिए अच्छा होगा डाडी पेग शरारती डाडी सौरी लेकिन यह कितना यमी लग रहा है ना यमी तो लग रहा है हम मान लेते हैं कि वो लिस्ट में था चौप रखाएक हुराई मेरी बर्थ दे पाथी आज पेपा का बर्थ दे है और सुभा हो चुकी है आज मेरा बर्थ है जोर्ज उठो मेरा बर्थ है आज मेरी पार्टी है और डाडी जादू दिखाने वाले है जल्डी चलो जोर्ज ममी और डाडी को उठाते है ममी पिग और डाडी पिग अभी भी सो रहे हैं उठिये मेरा बर्थ है उठीए कितने बजे हैं? बहुत देर हो गई है सुभा के पाँज बजे हैं हाँ, पूरा दिन खतम हो रहा है चलो, तुम्हारे बर्थडे की तैयारी करते हैं येपी मॉमी पिग, डादी पिग और जॉर्च पेपा को उसका बर्थडे गिफ्ट देते हैं हापी बर्थ है, पेपा हापी बर्थ है, पेपा क्या है इसमें? गुडिया का ड्रेस मैं से टेडी को पेनाती हूँ आप सब को थांक यू खुश रहो पेपा मुझे नहीं पता था ये टेडी एक लड़की टेडी है आपको नहीं पता टेडी लड़की है मुझे अपना नया ड्रेस पसंद है थांक्यू कोई बात नहीं टेडी, बस इसे खराब मत करना तुमें पता है आज क्या क्या होने वाला है? हाँ, मेरी बर्द पाटी में मेरे दोस्त आरे है और डाडी जादू दिखाने वाले है हो, हो, किसी को पता नहीं चलेगा कि वो जादूगर तुम्हारे डाडी है तुम सब को बताओगे कि मैं अद्भुत जादूगर हूँ बुद बाजाओ हाँ, अद्भुत जादूगर डाडी तो पूरे हफते से अपने जादू के खेल की प्राक्टिस कर रहे है मेरे दोस्ता आ गए यपी पेपा के दोस्ता आ गए यान्डी कैट, सुजी शीप, डाडी डॉग, रबेका राबट और पेड्रो पुनी हलो दोस्ता, हाँ बोर्ड है पेपा चलो बचो, पार्टी शुरू हो रही है डाडी पिग जादू का शो करने वाले है पेपा, याद है ना तुम्हें क्या कहना है मैं तुम्हारे सामने पेश करती हूँ एक बहुती अद्भुत जादूगर जी डाडी दोस्तों पेश करती हूँ जादूगर डाडी ये रही मेरी पहली ट्रिक अबराकाडबरा वाव, ये तो टेडी है मेरे अगले जादू के लिए मुझे तुम में से किसी की मदद चाहिए मैं, मैं, मैं मुझे एक ही चाहिए प्यारी बच्ची, तुमने पहले हाथ उठाया चलो अब दर्शकों को अपना नाम बताओ सूजी शीप देखो सूजी, ये रहे तीन बॉल एक लाल, एक नीला और एक पीला ठीक है जब मैं पीछे मुड जाओंगा तब तुम्हे मुझे बिना बताओ एक चुनना होगा ठीक है क्या तुमने एक चुन ली? हाँ आबरा का डाबरा तुमने चुनी पिली नहीं आबरा का डाबरा नीली? नहीं आबरा का डाबरा लाल? हाँ, सही ज़वाब हुरे भुर्तु जादु कर डाड़ी आपने तीनो रंग बता दिये पैपपा इसी को बताना नहीं क्या एक और जादु देखना चाहोगा? हाँ, प्लीज अब अपनी आखे बंद करो देखना नहीं है अब जादुी शब्द बोलो अब्रकडाब्रा अब्रकडाब्रा अब अपनी आखे खोल दो हुरे, मेरा बर्दे केक मॉम्बतियां बुझाओ पैपा हुरे, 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 पैपा तभी को थैंक यू ये मेरा सबसे अच्या बर्दे था आगी कि मेरातब्रा